पंडी मात्रम दोस्तों तो कैसे हैं आप सभी एक पर फिर से हाजिर हो मैं आप सभी के लिए एक और इंफरमेटिव और यूसफुल वीडियो लेकर तो दोस्तों आप सभी को यह ग्यात होगा कि चारधाम यात्रा का जो मार्ग है वो अभी प्रगती पर है इसके साथ ही दोस् सभी चारधाम यात्रा पर निर्भर करते हैं इसके साथ मैं आपको यह भी बताना जाहूंगी कि अगर यात्रा खुलती भी है दोस्तों तो यात्रा फेजवाइस ही खुलेगी पूरे भारत के लिए एक साथ यात्रा नहीं खुलेगी यादी मैं बात करूं कैदारनाथ वैल चाहे वो या मनोत्री हो या गंगोत्री हो इन जगह के मैं यदी बात करूं तो जो यहां के होटल्स है या चाय नाश्टे की दुखाने या खाने पीने के साधन है अभी वो सेटल नहीं है इनको बनाने में समय लगेगा दोस्तों मैं आपको यह भी बताना चाहूंगी कि ज समय भी चाहिए उसके बाद है दोस्तों स्टेट के लोगों को कहा जाएगा सेट अप के लिए और फिर उसके बाद सेट अप के लिए ही सेंटर के लोगों को कहा जाएगा तो दोस्तों आप यह मान कर चलिए कि अगर सोला सितंबर को कोई डिसिजन आता है तो आप सितंबर क बाद ही यात्रा कर सकते हैं यह बात कन्फर्म्ड है कि All Over India के लिए सितंबर मंत में ही यात्रा स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि वहां पर आपको कोई भी फैसलिटीज नहीं मिलेगी दोस्तों आप जानते हैं कि अब पचार्स या पच्पन दिन ही यात्रा को शेश है तो जो का कर सकते हैं वैसे भी गवर्नमेंट लिमिटेड ओफ नंबर्स गैस्टी अलाउट करेगी बरहाल दोस्तों उमीद यह है कि चार्धाम यात्रा जल्द से जल्द शुरू हो और बाबा के जितने भी भक्तें सबी भक्तों को बाबा के दर्शन प्राप्त हो तो दोस्तों मैं आ आपको इस वीडियो में बताया क्या वो सही है क्या आप लोग भी मेरी बात से सहमत है यदि हां तो प्लीज कमेंट में जैशे के डार हर हर महादेव जै भूले नात लिखना न भूले और ऐसी ही अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आप चैनल पर नहीं ह तो मिलते हैं दोस्तों फिर एक नहीं यूस्पूल और इंफरमेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए आपका अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद दोस्तों